तो आज से करी 20 साल पहले जब अमेरिका ने war on terror नाम से एक बहुत बड़ा movement इस्टार्ट किया पुरे world में और उसने लगातार दुनिया में कई जगां terrorism के खिलाफ आवाज उठाई, actions लिये और यहीं नहीं बहुत सारी countries पे उसने dominantly और even ruthlessly attack करके अपने interest को बचाने के की तब शायद अमेरिका को पता नहीं था कि 20 साल बाद जब वापस lot के इन सभी time limits को वो देखेगा तो वो पाएगा कि आज उसके पास खुछ भी नहीं है और उसको इन सब से especially अफगानिस्तान में पीछे हटना पड़ रहा है Hello Everyone and Welcome to Socializer और Socializer के इस बहुत ही जदा interesting वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि कैसे तालिबान वापस से अफगानिस्तान में अपने पैर पसा रहा है और बोलना तो गलत होगा लेकिन अमेरिका लिटरली भागने की कोशिश कर रहा है आपने हाली में कई सारे instances और news सुनी होगी जिसमें आपको पता चला होगा कि American troops और Western troops वापस लोट रही है अफगानिस्तान से तो वहीं दूसरी तरफ तालिबान वापस से अफगानिस्तान में अटेक करा है आखर ये सब events है क्या ये सभी एक दूसरे से कैसे जुड़े हु दोहा यानि कि कतर की राजधानी में मिलते हैं और वो साइन करते हैं एक peace accord और इसी को कहा जाता है the Doha Peace Conference इसमें ये decide होता है कि America अफगानिस्तान से अपना troop का withdrawal स्टार्ट कर देगा और ये withdrawal मई 1 2021 यानि कि 14 महिनों के बाद समाप्त हो जाएगा US के कोई भी सेनिक अफगानि कि तालिबान को किसी भी प्रकार के militant और terrorist activities को support नहीं करना है जिससे America को problem हो अब देखिए इस peace deal के बाद सबसे बड़ा नुकसान अगर आप guess कर सकें तो वो हुआ USA को जी हाँ अब सोचके देखिए अब तालिबान तो चाहता ही था कि Western troops जो है वो अफगानिस्तान से चला है जिससे तालिबान जिसके लिए Western सैनिक सबसे बड़ी हड़ी थी अफगानिस्तान को हत्याने की वो अफट जाएगी उसके सामने से और अब किसी भी प्रकार का major resistance उसको सामने नहीं मिलेगा तो कोशन आता कि USA ने ऐसी डील को sign किया ही क्यों अगर उसको loss ही हो रहा था तो वो क्यों यहां से निकलने की बात करा है तो answer इसका यह है कि USA last 20 सालों से अफगानिस्तान में फसा हुआ था लगातार बहुत बड़े amount में USA अपना पैसा खर्च करा था अफगानिस्तान में war के लिए अपने soldiers को maintain करने के लिए उनके रहने खाने का इंतिजाम करने के लिए and all that जितने भी expenditure आते हैं और इसकी विजासे USA एक तरफ economic उसको stress यहां जहिलना पढ़ी रहा था वहीं दूसरी तरफ वहां की जो local families यानि कि जो American soldiers की families थी वो भी डिमांड करे थी कि हमें और casualties नहीं चाहिए soldiers को वापस बुलाने का समय अब आ चुका है इसलिए New York Times जैसी media agencies न यह पूरा मन बना लिया था कि वो धीमे धीमे troops का withdrawal करना शुरू कर देगा लेकिन problem यह थी कि troops का withdrawal 14 महिनों में करना भली यह time बहुत बड़ा है लेकिन करना इतना असान नहीं कि America बहुत सलों से वहां पर रह रह रहा था इसलिए America ने थोड़ा समय लगाया और interesting बाग तो य कि America ने अपना last tube withdrawal एक मई 2021 से start किया इसका मतलग कि जब उसको पूरे withdrawal कर लेना था तब उसने अपना last phase of withdrawal start किया and Taliban इसी पर जो इतने दिनों से attack करी रहा था उसको यह कुछ chance ढूड़ा था कि किसी तरह उसको एक तरीका मिल जाए इस peace deal से हट कर कुछ extra करने का और उसको यहा America ने peace deal को wallet किया है और अब Taliban suitable action लेगा और तब से start हुआ है मई 2021 से more precisely कहें कि उसके पहले से attack तालिबान करना शुरू कर दिया था actually ceasefire इतना रहा भी नहीं था ceasefire बोला गया अफगानिस्तान में ceasefire लाया जाएगा इतना कुछ खास ceasefire था ही नहीं लगातार attacks होई रहते कभी कभी में सुनाए पड़ता था और Taliban ने मई के बाद से और भी attacks चालू कर दिये उसमें तो साफ सा बोला कि यह wallet करें तो हम भी wallet करें है कि Afghanistan has once again become a happy hunting ground for Taliban तो अब चलते हैं current की situation में इस समय क्या हो रहा है देखिए इस समय तालीबान ने लगातार offensive strikes start कर दी है एक तरफ western troops हट रहे हैं तो एक तरफ तालीबान ने लगातार इनके जो ruler provinces हैं Afghanistan के वहाँ पर attack कर रहे हैं और literally उन्होंने कई सारी districts को Afghanistan में हतिया लिय है more precisely कहा जाए तो करीब 400 districts में से 157 districts को तालीबान ने हतिया लिया है अब सोचिए almost 40% अफगानिस्तान तालीबान के हक में आ चुका है and अब यह देखिए बहुत ही अच्छा मैप है अफगानिस्तान का जिसमें आपको clear पता चलेगा कि जो blue areas है यह वो areas है जिसको तालीबा और तालीबान के बीच में fighting चल ली थी जिसमें पहले western troops थे अब इसमें बिल्कुल हो जा चुके हैं तो अब अफगानिस्तान की government की जो cynic है वो इससे लड़े है 39% ऐसे इलाके है और यहाँ पर 36% अफगानिस्तान की population रहती है 21% ऐसे भी districts है जहाँ पर government का control है जहाँ पर 34 परसंट population रहती है लेकिन main बात है कि सोचिए almost 80% ऐसे इलाके हैं जहाँ पर लगातार fighting या pensions देखने को मिलना हैं लोग सही से रह नहीं पा रहे हैं कितनी बुरी condition है अफगानिस्तान में और यहीं नहीं अफगानिस्तान में तालीबान ने almost अपना state स्थापित करना पर उन्होंने अपना control बना लिया है जहां पर government of Afghanistan हट चुकी यह पूरी तरह से और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं यह मैं नहीं यह US की एक top report कह रही है कि अगर Afghanistan में US का troop withdrawal होता है तो within 6 months Afghanistan में सरकार गिर जाएगी Afghan government could collapse 6 months after US withdrawal new intelligence assessment says so यह था पूरा explanation अभी की पूरी conditions के बारे में क्या Afghanistan में चलना है क्या थी वो peace deal किस प्रकार के अभी events देखने को मिलना है और सच में बहुत खराब लगता है यहां पर वहाँ पर local civilians जो है उन्होंने बंदूके उठा ली है तालिबान के खिलाफ जैसे जैसे foreign troops हट रही है आर्टिकल है अब आने वाले समय में हमारे पस दो कोशन रहेंगे क्या US पूरी तरह से वापस चला जाएगा Afghanistan के common people को वो Taliban के हाथों सौप कर निकल जाएगा और दूसा कोशन यह है कि Afghanistan का future क्या होने वाला है इतना violence और इतने bloodshed के बाद वहां की लोगों के सा तो मिले लेकिन क्या वापस से यह जितना भी किया गया है क्या इस पर पानी नहीं फिर जाएगा US के जाने के बाद क्या होने वाला है future में हमें आप social media पे फॉलो कर सकते हैं link in the description and so this is the end of the video thank you very much for watching and जब तक हमारे नए वीडियो जा रहे हैं तब तक रहिए socialize with socializer signing off झाल झाल झाल